नमस्कार, मैं आर एस रोहिला आज आपको बताऊंगा कि OYSTER MUSHROOM कैसे लगाया जाता है। पहले इसमें धान या गेहूं की भूसी ले ली जाती है और उसमें किसी एक में से, जैसे धान की भूसी हमने ली और उसको किसी हौदिया में कम से कम 100 से 150 लीटर पानी डालकर उसमें आधा किलो बेविस्टीन और 2 लीटर फॉर्मलिन डाल दी जाती है और उसके अंदर ये धान का कटा हुआ भूसा होता है जो 1 से 2 इंच का लंबा कटा हुआ है, उसको इस पानी में डुबो देते हैं जो जिसमें कि दवाई डाल रखी है। उसके बाद इस, इस भूसे को कम से कम 48 घंटे तक डूबे रहने दिया जाता है और इसको किसी तरीके की इंसेक्ट या कोई भी फंगस इसके अंदर नहीं रह जाता है। और उसको भूसे को फिर 48 घंटे के बाद, 2 दिन के बाद उसको खोल के और उसका सारा पानी नीचे से, हौदिया के नीचे से कोई छेद बनाकर या बने हुए छेद में से सारा पानी निकाल दिया जाता है और उस भूसे को फिर बाहर किसी परफोरेटेड कपड़े के ऊपर सुखा दिया जाता है। और कम से कम वो इतना सूखा रहना चाहिए कि उसमें पानी निचोड़े नहीं, पानी गिरे नहीं। और हम फिर उसको, फिर हम उसको थैलियों में जब भरेंगे तो पानी किसी तरह का गिरना नहीं चाहिए। और इसके अच्छे ट्रीटमेंट के जो साधन है या तरीका है, जो सिम्टम्स है, वो पता चलता है कि भूसा कहीं पे भी काला दिखाई नहीं देगा, उसका अपना ओरिजिनल जो रंग है वही नज़र आएगा। और देखिए ये भूसे को अभी फैलाया जा रहा है। अब इसमें धान का भूसा या गेहूं का भूसा इसलिए लेते हैं क्योंकि उसमें लिग्निन काफ़ी होता है और OYSTER MUSHROOM को डेवलप होने के लिए, आने के लिए या उगने के लिए लिग्निन की ज़रूरत पड़ती है, इसलिए इन दोनों में से किसी एक का भूसा लिया जाता है। धान का भूसा सस्ता पड़ता है, इसलिए भी धान के भूसे को लिया जाता है। अब ये देखिए यहाँ थोड़ा फैलाया जा रहा है इसको ताकि हल्का सा सूख जाए। गर्मी में ये जल्दी थोड़ा सा ठीक स्टेज पे आ जाता है, सर्दी में 1 से 2 दिन लग जाते हैं क्योंकि टेम्परेचर बहुत लो होता है और उस वजह से ये सही तैयारी पे कम से कम 1 से 2 दिन लग जाते हैं। अब मैं आपको अगले जो स्टेप हैं, 2 स्टेप में और मैंने इसको MUSHROOM को बांट रखा है। अगले 2 स्टेप आप ज़रूर देखें। अगर आप इस वीडियो को, इस, इस OYSTER MUSHROOM को अच्छे से लगाना सीखना चाहते हैं तो। और अगले स्टेप में मैं आपको बताऊंगा इस भूसे को पन्नी में कैसे डाला जाता है। धन्यवाद।